अभी हम बात करने जा रहे हैं Autism पर। Autism बेसिकली ये है क्या, इसके लिए कौन कौन से तरीका इलाज जो है वो मौजूद हैं, और ना सिर्फ ये बल्कि एक स्टेम सेल थेरेपी है जिसके ज़रिए कहा यह जाता है कि Autism का इलाज जो है वो मुमकिन है। So we will be talking about this. मेरे साथ इस वक्त शो में मौजूद हैं स्पाइन एंड पेन फिजिशियन है, रीजनरेटिव मेडिसिन स्पेशलिस्ट हैं डॉक्टर शहजाद अनवर। डॉक्टर साहब, thank you so much for being with us. So what actually is autism? How would you define autism?
Thank you so very much for the kind invitation. Autism जो है, Autism एक न्यूरो डेवलपमेंटल डिजीज़ है। न्यूरो डेवलपमेंटल डिजीज़ या ये बीमारियां वो हैं जिसमें जब बच्चों की ग्रोइंग एज होती है, स्पेशली वन ईयर से लेकर थ्री ईयर तक, उसमें वो डिफरेंट माइलस्टोन्स अचीव करते हैं, जिसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जो माइलस्टोन है वो स्पीच का है, इंटरेक्शन का है, अवेयरनेस का है, कॉग्निशन का है। तो जब उसमें कोई प्रॉब्लम्स आती हैं, फॉर एग्जांपल कि Autism में टिपिकली या तो बच्चे स्पीच डेवलप नहीं कर पाते बिल्कुल भी, या थोड़ी सी स्पीच डेवलप करते हैं उसके बाद उसमें रिग्रेशन हो जाता है और वो बच्चे एवर्बल हो जाते हैं। तो इसका एक स्पेसिफिक क्राइटेरिया है जिसको हम डी एस एम फाइव कहते हैं, diagnostic and statistical manual of American psychology psychiatrist association. तो that is the most modern criteria जिसमें जो साइकोलॉजिस्ट हैं और न्यूरोफिजिशियंस मिल के बच्चों को असेस करते हैं। इन बच्चों में जो मेजर प्रॉब्लम्स आती हैं, सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो ये है कि वो बच्चे कम्युनिकेट नहीं करते, ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, वो नॉन वर्बल होते हैं। इसके साथ साथ इन बच्चों में एसोसिएटेड प्रॉब्लम्स हैं जिसमें हाइपर एक्टिविटी है, फोबियाज़ हैं, टेंट्रम्स हैं, सेंसरी इश्यूज़ हैं। तो वो बच्चे जो हैं बिल्कुल एक अपनी दुनिया में रहते हैं। और ट्रस्ट मी, जिन फैमिलीज़ में ये बच्चे हैं उन पेरेंट्स के लिए सोशल लाइफ बिल्कुल ख़त्म हो जाती है, क्योंकि ये बच्चा किसी की बात नहीं सुनता, एक जगह टिक के एक सेकंड के लिए नहीं बैठ सकता, और अगर खुदा ना खास्ता कोई चीज़ उसकी मर्ज़ी के अगेंस्ट हो या उसकी पसंद की ना हो तो वो सेल्फ ईटिंग करता है, नॉइज़ करता है, और वो एक बहुत बड़ा इशू है। और अनफॉर्चुनेटली जहाँ बाकी चीज़ों पे, डिज़ीज़ों में हम साइंस जैसे तरक्की कर रही है मेडिकल साइंस, उसमें कमी आ रही है, जैसे बहुत सारी इन्फेक्शियस डिजीज़ थी, लेकिन पिछले बीस साल में Autism में बहुत रिमार्केबली इंक्रीज़ आया है। पहले वन इन वन थाउजेंड थे नाइन्टीज़ में, अब it's about thirty to fifty kids. तो सो आप देखें कि तीस से पचास गुना।
क्या रीज़न क्या है कि इसकी प्रेवलेंस इतनी बढ़ती क्यों जा रही है Autism की?
तो जहाँ तक इसका इटियोलॉजी या इसकी कॉजेज़ का ताल्लुक है तो सबसे बड़ी जो वजह इसके साथ अटैच की गई वो एनवायरमेंटल फैक्टर्स थे कि जैसे आपकी जितनी कल्टीवेशन है वो केमिकल फर्टिलाइज़र्स हैं, फिर बच्चों की वैक्सीनेशन के साथ इसको रिलेट किया गया।
हम्म।
और यूरोप या उन कंट्रीज़ में जहाँ मदर स्मोकिंग या ड्रिंकिंग करते हैं इस दौरान वो एक फैक्टर था। अभी बहुत रिसेंट कुछ स्टडीज़ आई हैं जिसमें उन्होंने इसको जेनेटिक्स के साथ भी अटैच करने की कोशिश की। अभी कोई कंफर्मेटरी नहीं है, लेकिन जिन फैमिलीज़ में एक बच्चा ऑटिस्टिक हो उसमें छोटे बच्चों में ऑटिज़म होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। इसी तरह लेकिन हम इसको कज़न मैरिज जैसे बाकी ज़हनी जिस्मानी माजूरियाँ, सेरिब्रल पाल्सी है, डाउन सिंड्रोम है कि जो कज़न मैरिज के नतीजे में या ओल्ड एज में अगर माँ प्रेग्नेंट हो तो होती है, इसका उस तरह से जेनेटिक्स से ताल्लुक नहीं है। Still it's more of an environmental disease.
हम्म, बिल्कुल ठीक हो गया एनवायरमेंटल। लेकिन हमारे एनवायरनमेंट में ऐसी क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं जिसकी वजह से बच्चे जो हैं वो ऑटिस्टिक हो सकते हैं?
जी, वही मैंने कहा जी, प्रोसेस्ड फूड्स हैं, उसके अलावा वैक्सीनेशंस हैं, जो पोल्यूशन है, और फिर वो जो एक बहुत बड़ा फैक्टर जो है कि जो माएँ हैं खुद आजकल बिज़ी हैं, वर्किंग मदर्स हैं मोस्टली, और उसके अलावा भी अगर वो बिज़ी हैं तो वो बच्चों को मोबाइल और स्क्रीन टाइम जो है बच्चों का ज़्यादा, वो भी ब्रेन एक्टिविटी को इम्पेयर करता है।
हम्म। हम्म।
ऑटिज़म की अगर हम पैथोफिजियोलॉजी पे बात करें तो ये प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स, जो फ्रंटल कॉर्टेक्स के बिल्कुल सामने रखा हुआ है, उसकी डिजीज़ है।
लेकिन ये देखें, आप कह रहे हैं कि प्रोसेस फूड है, एनवायरमेंटल इसमें इश्यूज आ जाते हैं, पोल्यूशन आ जाती है, बच्चा तो पैदा ही ऑटिस्टिक होता है।
ऑटिस्टिक यूजुअली नहीं होता।
बच्चा फिर कैसे ऑटिस्टिक होता है?
वही अर्ज़ किया है कि जी बहुत सारे बच्चे ऐसे आते हैं और टिपिकल हिस्ट्री होती है कि जी उनको जब एक अठारह माह की उम्र में जब वैक्सीन हुई तो उसके बाद उनको फीवर हुआ, उसके बाद बच्चों में रिग्रेशन आता है।
हम्म।
ये 40 से 50 परसेंट बच्चों में हमें मिलता है जब हम हिस्ट्री लेते हैं। इसके अलावा अगर किसी बच्चे को कोई ज़ुबान पे छाले निकलें, कोई वायरल इन्फेक्शन हुआ, उसकी वजह से ये रिग्रेशन आता है। फिर उसके अलावा कोई ट्रॉमा हो सकता है, या जैसे मैंने कहा कि जी कुछ जेनेटिक्स हैं कि जैसे अगर कोई बड़ा बहन भाई में ये सिम्टम्स हैं तो छोटे बच्चों में भी, तो सो इट्स नॉट लाइक कि जी सेरिब्रल पाल्सी की तरह कि मोस्ट ऑफ द बच्चे या डाउन सिंड्रोम की तरह हर बच्चा बाई बर्थ होता है, नहीं, ये बाद में एक्वायर्ड है, इसीलिए इसको न्यूरो डेवलपमेंटल डिजीज।
अच्छा देखिए, आपने ये तमाम चीज़ें तो बता दी, इसका मतलब है कि ये बाय बर्थ नहीं होता, पैदाइश के बाद बच्चे जो हैं वो ऑटिस्टिक होते हैं। क्या अगर इनका इलाज करवाया जाए तो क्या ये बच्चे 100% बिल्कुल ठीक हो सकते हैं या ये मुमकिन नहीं है, इसको मैनेज किया जा सकता है?
This is a wonderful question.
कि अभी तक जो स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट था इसमें दो स्कूल्स ऑफ थॉट थे। एक ब्रिटिश बेस्ड था जिसको हम ए बी ए कहते हैं, एबेरेंट बिहेवियरल अप्लाइड थेरेपी। तो उसमें बच्चों को डिफरेंट चीज़ों की मदद से स्पीच थेरेपी, ऑक्यूपेशनल थेरेपी, उनको ट्रेन किया जाता था to use and to improve their quality of life. दूसरा एक अमेरिकन बेस्ड है जिसमें जिसको हम पैक्ट कहते हैं, जिसमें डिफरेंट पिक्चर्स, डिफरेंट चीज़ें यूज़ करके, अगर वो वर्बली नहीं बोलते तो वो डिफरेंट कार्ड या डिफरेंट चीज़ें यूज़ करके अपना पर्पस कन्वे कर सकते हैं। लेकिन इन सारी ट्रीटमेंट्स के साथ बच्चे क्योर नहीं होते थे, उनकी मैनेजमेंट थी।
हम्म।
लेकिन जैसे जैसे मेडिकल साइंस इम्प्रूव कर रही है, पिछले दो अशरों में रीजनरेटिव मेडिसिन एक बहुत बड़ी रेवोल्यूशन है।
हम्म।
इसमें हम पेशेंट्स के अपने ही जिस्म से अगर हम बात करें तो इसमें दो या तीन चीज़ें मेजर इसके एस्पेक्ट हैं रीजनरेटिव मेडिसिन के। एक पीआरपी है जिसको हम प्लेटलेट रिच प्लाज्मा कहते हैं, जो हम अपना, आप सारे अवेयर हैं कि जी ब्लड लेके उसको प्रोसेस करके उसमें से ग्रोथ फैक्टर लेके डिफरेंट कंडीशंस में यूज़ करते हैं। इसी तरह स्टेम सेल थेरेपी है जिसको हम ऑटोलोगस स्पेशली, क्योंकि स्टेम सेल थेरेपी दो तरह की होती है। एक तो वो है कि जिसमें हम पेशेंट खुद ही डोनर है, खुद ही रिसिपिएंट है, और ये वाहिद form of stem cell treatment है जिसको एफडीए या रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ अप्रूव करती हैं। कुछ और चीज़ें जिसमें हम अम्बिलिकल कॉर्ड से सेल ले सकते हैं, आप किसी दूसरे से ले सकते हैं। आप जो बच्चा कंसीव होता है माँ के पेट में तो उस वक्त एक स्टेज आती है तो उसमें से सेल लेके आप करते हैं, तो लेकिन वो स्टिल अभी ट्रायल फेज़ में है। लेकिन जो अप्रूव्ड मोडालिटी है वो ऑटोलोगस है। तो इसी को यूज़ करते हुए जब हम पेशेंट प्रेजेंट करता है Autism के साथ, तो उसके हम ब्लड में से थोड़ा सा ब्लड लेके प्रोसेस करके जो ग्रोथ फैक्टर्स हैं उनको हार्वेस्ट और एक्टिवेट करके उसको री इंजेक्ट करते हैं इंट्रावीनसली भी, और कुछ ऑक्यूपंक्चर पॉइंट्स पे। ऑक्यूपंक्चर वी ऑल नो के कन्वेंशनल ट्रेडिशनल चाइनीज़ मेडिसिन का तरीका इलाज है, जो जब हम मुख्तलिफ पार्ट्स ऑफ द ब्रेन जिनको ऑक्यूपंक्चर पॉइंट्स कहते हैं उनको स्टिमुलेट करते हैं तो ब्रेन के डिफरेंट पार्ट्स में इम्प्रूवमेंट आती है, ब्लड फ्लो इम्प्रूव करता है, ऑक्सीजन परफ्यूजन इम्प्रूव करती है, ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म इम्प्रूव करता है, तो जो वीक या डैमेज सेल्स हैं वो इम्प्रूव करते हैं, तो बच्चे की फंक्शनिंग जो बेहतर हो जाती है। इसी तरह स्टेम सेल ट्रीटमेंट जो है या स्टेम सेल थेरेपी जो ऑटोलोगस हो, वो इस टाइम बेस्ट पॉसिबल होप है। स्टेम सेल थेरेपी की अगर हम बात करें तो बच्चों में पेट या कूल्हों की चर्बी से थोड़ी सी चर्बी हम लेते हैं, उसको प्रोसेस करते हैं, उसमें अल्लाह ने इतने बेहतरीन स्टेम सेल्स और वो रखे होते हैं कि उनको हम हार्वेस्ट करके उनकी नेचर चेंज नहीं करते हैं, उनको कल्चर नहीं करते हैं, क्योंकि that is the approval only कि जी आप उसको चेंज नहीं करेंगे। उन बच्चों को हम री इंजेक्ट जब करते हैं तो वो जो सेल्स हैं जब ब्रेन में पहुंचेंगे तो वो दो तरह से इफ़ेक्ट करते हैं।
उनका पहला इफ़ेक्ट तो ये है कि जो डिसफंक्शन है प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स का, वो बेसिकली माइटोकॉन्ड्रियल डिसफंक्शन है, क्योंकि ये मेन आपका असल फंक्शनिंग या कारखाना जिसको हम कहते हैं सेल का, वो माइटोकॉन्ड्रिया, वो जब वीक होता है तो इस तरह की बीमारियां या कोई भी बीमारी आती है। तो ये स्टेम सेल्स जो हैं, जो ऑलरेडी वीक सेल्स हैं, उनको थ्रू कीमोटैक्सिस, साइटोटैक्सिस स्टिमुलेट करते हैं, उनकी फंक्शनिंग बेहतर होती है। सेकेंडली, ये अपनी पॉपुलेशन को इंक्रीज़ करते हैं थ्रू माइटोसिस और फिर वहाँ पे नए हेल्दी सेल्स बनाते हैं।
हम्म।
तो ये बच्चे जो यूजुअली अनट्रीटेबल समझे जाते थे, वो रिमार्केबली इम्प्रूव करते हैं। और वो जो आपका सवाल था कि अब हम उम्मीद करते हैं कि ये बच्चे सौ फीसद ट्रीट हो सकते
अच्छा, ये अगर हम स्टेम सेल थेरेपी की बात करें तो उससे ये ट्रीट हो सकते हैं?
हैं। ये बिल्कुल, और एक नहीं, हम पिछले दस साल से Autism पे काम कर रहे हैं पाकिस्तान में। मैं पूरी दुनिया में जाता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अभी रिसेंटली एक पहली कॉन्फ्रेंस थी ब्रिटिश रीजनरेटिव मेडिसिन की, जिसमें उन्होंने मुझे इनवाइट किया कि मैं Autism पे पूरी की नोट टॉक दूँ, और उनको, क्योंकि इंग्लैंड में वो हमसे पीछे हैं, this is this is one field, तो वहाँ पे और हमारे पास पूरी दुनिया से बच्चे आते हैं अल्हम्दुलिल्लाह।
हम्म।
और वो बच्चे जो हैं तीन से छः महीने में वर्बल भी होते हैं, उनके टेंट्रम्स, उनकी बाकी प्रॉब्लम्स रिमार्केबली इम्प्रूव करते हैं। तो stem cell therapy is the best possible available treatment, जिससे हम इस चीज़ को कह सकते हैं कि हम इसको क्योर कर सकते हैं इंशाअल्लाह।
बिल्कुल ठीक हो गया। अच्छा, इस सब के साथ साथ जब हम स्टेम सेल थेरेपी की बात करते हैं तो क्या ये एक सेफ़ ट्रीटमेंट है, तरीका इलाज का ये एक महफूज तरीका इलाज है?
जी डेफिनेटली, इसमें अगेन एफ डी ए की बड़ी क्लियर कट गाइडलाइंस हैं।
हम्म।
F D A Food and Drug Regulatory Authority जो दुनिया का सबसे बड़ी रेगुलेटरी और मोस्ट ऑफ द एजेंसीज जो हैं रेगुलेटरी उसको फॉलो करती हैं।
हम्म।
टू थाउजेंड एटीन में उन्होंने एक पब्लिक हियरिंग की न्यूयॉर्क में, I was there in person for four days. उन्होंने कहा कि जी आप ऑटोलोगस यूज़ करें, आप उसकी नेचर चेंज ना करें, उसको मैनिपुलेट ना करें, and within few hours same surgical sitting में उसी पेशेंट को उसको प्रोसेस करके, सिर्फ प्रोसेस करें, कल्चर ना करें।
हम्म।
जब आप री इंजेक्ट करेंगे तो इसमें कोई क्रॉस इन्फेक्शन नहीं है, कोई वो जो नॉर्मली एक बात आई थी कि जब इंड्यूस्ड प्लूरीपोटेंट के उसमें जी आप सेल लेके उसको प्रिमिटिव करते थे और फिर तो उसमें कैंसर के और तरह की कॉम्प्लिकेशंस थी। ये जो ऑटोलोगस स्टेम सेल थेरेपी है ये हंड्रेड परसेंट सेफ है, क्योंकि ये आपके अपने सेल्स हैं जो डॉर्मेंट पड़े हुए थे, वीक पड़े हुए थे, जिनको हमने बेहतर करके एक्टिवेट करके री इंजेक्ट कर देते हैं, और जिससे जो बाकी सेल्स हैं, डिजीज़ सेल्स हैं, उनकी फंक्शनिंग बेहतर होती है।
हम्म।
तो इसमें वर्चुअली कोई साइड इफ़ेक्ट्स रिपोर्ट नहीं होते।
बिल्कुल ठीक हो गया। और ये एक सेफ़ जो है वो ट्रीटमेंट है, नुकसानात इसके कोई नहीं है। लेकिन जिस तरीके से डॉक्टर साहब बता रहे थे कि पिछले एक डेकेड से दस सालों से पाकिस्तान में Autism पर बहुत काम हो रहा था, तो now stem cell therapy is the treatment जिसके ज़रिए 100% इसका इलाज Autism का मुमकिन है। और ऑब्वियसली जो ऑटिस्टिक बच्चे और उनके जो पेरेंट्स हैं उनके लिए ये एक रे ऑफ होप है कि वो अब मुकम्मल तौर पर सेहत याब हो सकते हैं, क्योंकि मैंने पर्सनली भी ऐसी बहुत सी माएँ देखी हैं जिनके बच्चे ऑटिस्टिक थे और जब वो गुस्से में आते थे या उनका बिहेवियर बदला होता था तो उन बच्चों को संभालना, उनको कंट्रोल करना वाज वेरी डिफ़िकल्ट, और वो बच्चे इतना मारते थे माओ को कि उनके निशान यहाँ पर पड़ जाते थे बाजुओं पे या इस तरह।
हंड्रेड परसेंट
तो अब ये stem cell therapy is one treatment जिसके ज़रिए ऑटिस्टिक बच्चों का इलाज मुमकिन है। Thank you so much.
इसको हम ऑटोलोगस कहेंगे, जो अप्रूव्ड थेरेपी है।
Auto बिल्कुल ठीक, ऑटोलोगस उसको कहेंगे। डॉक्टर शहजाद अनवर साहब हमारे साथ मौजूद थे, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आप।